Hello students, O2IASAcademy में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आप जानते हैं, हम यहाँ पर General Science सब्जेक्ट को एमसीक्यूज़ के द्वारा कवर कर रहे हैं या फिर आप कह सकते हैं रिवाइज कर रहे हैं डी रॉ सीरीज़ के अंदर, that is daily revision and work. तो यहाँ पे ऑलरेडी हमने बायोलॉजी एंड केमिस्ट्री को कवर कर लिया है। फिजिक्स का आज आपका लास्ट लेक्चर है जिसके अंदर हम जो बचे हुए टॉपिक्स हैं उसके रिगार्डिंग भी एमसीक्यूज़ को सॉल्व करेंगे। शुरू करने से पहले अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी O2IASAcademy की ऐप को जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। वहाँ पर आपको कंटेंट सेक्शन के अंदर फ्री रिसोर्सेज के अंदर एमसीक्यूज़ की पीडीएफ्स मिल जाएगी। इसके अलावा जो भी बच्चे आने वाले HAS exam की प्रेपरेशन करना चाहते हैं तो उनके लिए हमने फाउंडेशन बैच को भी लॉन्च किया है, तो एक बार जाकर आप उसको एक्सप्लोर कर सकते हैं। इसके अलावा आपको हमारी ऐप के ऊपर टेस्ट सीरीज़ भी मिल जाएगी, तो उसको आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं, देखते हैं कि आज कौन-कौन से टॉपिक्स जो हैं हम कवर करने वाले हैं। बात करेंगे लाइट, रिफ्लेक्शन, रिफ्रैक्शन, डिस्पर्जन और टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में। बेसिकली आपके HAS exam में लाइट के ऊपर बेस्ड बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस जो हैं वो पूछे जाते हैं। इसके बेसिक्स आपको क्लियर होने चाहिए, जो कि आज हम एमसीक्यूज़ के द्वारा पढ़ेंगे। इसके अलावा कुछ जो लेफ्ट आउट टॉपिक्स हैं आपके, जैसे लेटेंट हीट हो गया, फ्लोटेशन हो गया, देन इस कैपिलैरिटी हो गया, सरफेस टेंशन हो गया, एडहेशन एंड कोहेजन हो गया, तो इन सब चीज़ों के रिलेटेड हम एक एक क्वेश्चन जो है वो सॉल्व कर लेंगे। तो शुरू करते हैं आज के सबसे पहले क्वेश्चन से, जो कि है लाइट चैप्टर से। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन वन के बारे में बात करते हैं, जो कि आपका लाइट चैप्टर से रिलेटेड है। यहाँ पर आपको चार स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करी गई हैं, आपने उसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। ध्यान देना है, ये जो क्वेश्चन है आपका HAS का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। वीडियो को पॉज करके आपने इसको सॉल्व करने की कोशिश करनी है। तो आपकी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है, a very small opaque object does not change the straight path of light. तो यहाँ पर अगर आप लाइट के अलग-अलग फिनोमिनास के बारे में पढ़ते हैं, जैसे कि रिफ्लेक्शन हो गया, रिफ्रैक्शन हो गया, डिस्पर्जन हो गया, टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन हो गया, इसके अलावा एक फिनोमिना होता है जिसको हम डिफ्रैक्शन के नाम से जानते हैं। डिफ्रैक्शन का सिंपल सा फिनोमिना ये होता है कि अगर कोई एक बहुत छोटा ओपेक ऑब्जेक्ट है तो वो अपने थ्रू जो लाइट है उसको पास होने देता है। That means वो लाइट का जो स्ट्रेट पाथ है उसको बेंड कर देता है। तो अगर मैं बात करूं कि a very small opaque object है तो वो स्ट्रेट पाथ ऑफ लाइट को चेंज कर देता है। इस फिनोमिना को हम डिफ्रैक्शन के नाम से जानते हैं। तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी इनकरेक्ट हो जाएगी। नेक्स्ट अगर स्टेटमेंट के बारे में बात करूं कि जो कन्वेक्स मिरर्स होते हैं आपके, जो कि कुछ इस तरह के दिखते हैं जिसमें एक पॉलिश्ड सरफेस होता है और आपका जो आउटवर्ड वाला पोर्शन होता है वो रिफ्लेक्टिंग होता है। तो कन्वेक्स मिरर्स जो हैं उसको क्या हम टॉर्चेस में यूज़ करते हैं? तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी गलत हो जाएगी, क्योंकि टॉर्च के अंदर बेसिकली हम यूज़ करते हैं कॉन्केव मिरर।
जो कॉन्केव मिरर है उसका ये प्रिंसिपल है कि जब भी उसके फोकस पर किसी एक बल्ब को रखा जाएगा तो वो जो लाइट है वो हमेशा क्या करेगी, एक रिफ्लेक्टिंग सरफेस के ऊपर जाकर वो जो लाइट है सारी की सारी बाहर पैरेलल आ जाएगी। तो टॉर्चेस के अंदर हम कॉन्केव मिरर्स को यूज़ करते हैं, कॉन्वेक्स मिरर को हम यूज़ नहीं करते हैं। तो आपकी ये वाली स्टेटमेंट भी बिल्कुल गलत हो जाएगी। अगर मैं थर्ड स्टेटमेंट के बारे में बात करूं यहाँ पर कि the mass density of kerosene is less than that of water. आपकी दो तरह की डेंसिटी होती है, एक है आपकी मास डेंसिटी, इसका मतलब होता है कि कोई चीज़ कितनी भारी है, और दूसरी होती है आपकी ऑप्टिकल डेंसिटी। ऑप्टिकल डेंसिटी का सिंपल सा मतलब ये होता है कि कोई जो ऑब्जेक्ट है या फिर कोई जो मीडियम है वो लाइट को कैसे पास होने देता है, क्या वो लाइट को रिफ्रैक्ट करता है, या फिर मैं बोलूँ कि उस मीडियम के अंदर जो लाइट की स्पीड है वो कितनी रहती है। तो उस चीज़ को हम ऑप्टिकल डेंसिटी के अंदर कंसीडर करते हैं। तो अगर मैं बात करूँ केरोसिन के बारे में तो केरोसिन जो है वो पानी से हल्का होता है, दैट मीन्स उसकी जो मास डेंसिटी है वो लेस होती है देन दैट ऑफ वाटर। तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही हो जाएगी। अगर मैं यहाँ पर फोर्थ स्टेटमेंट के बारे में बात करूँ, the ability of medium to reflect light is expressed as optical density. जो अभी मैं आपको बता रही थी कि आपकी दो तरह की डेंसिटीज होती है, उसमें से एक डेंसिटी आपकी ऑप्टिकल डेंसिटी भी होती है। तो अगर किसी भी मीडियम ने किसी लाइट को रिफ्रैक्ट करना है तो ऑफकोर्स यहाँ पे उसकी डेंसिटी को ऑप्टिकल डेंसिटी कहा जाता है। दैट मीन्स ये इसकी रिफ्लेक्शन की डेंसिटी नहीं होती है, रिफ्रैक्ट करने की डेंसिटी होती है। तो यहाँ पे आपकी फोर्थ स्टेटमेंट भी बिल्कुल गलत हो जाएगी। तो आपका जो आंसर बनेगा that is third statement. Next question के बारे में यहाँ पर बात करते हैं जो कि अगेन आपका HAS का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। Which of the following does not represent refractive defect of vision. देखो जो आंखों के डिफेक्ट होते हैं तो यहाँ पर अलग अलग लेंसेज को यूज़ किया जाता है। लेंसेज इसलिए यूज़ करते हैं क्योंकि जो लेंस होते हैं वो लाइट को रिफ्रैक्ट कर देते हैं, तो इस वजह से लेंसेज को यूज़ किया जाता है। लेकिन यहाँ पे एक ऐसा डिफेक्ट है आंखों का जिसके अंदर लेंसेज को यूज़ नहीं किया जाता। जैसे अगर मैं मायोपिया के बारे में बात करूं तो यहाँ पर कॉन्केव लेंसेज को यूज़ किया जाता है क्योंकि किसी भी पर्सन को दूर की चीज़ें दिखना बंद हो जाती हैं। तो यहाँ पे जो स्पेक्टिकल्स लगाते हैं लोग वो कॉन्केव लेंसेज के लगाते हैं। दूसरी तरफ अगर मैं हाइपरमेट्रोपिया के बारे में बात करूं, जिसको हम फार साइटेडनेस भी कहते हैं, इसका सिंपल सा मतलब है कि कोई भी जो पर्सन है वो दूर की चीज़ें देख सकता है लेकिन उसको नज़दीक की चीज़ें जो हैं वो दिखनी बंद हो गई, क्योंकि या तो उसकी जो मसल्स हैं वो वीक हो गई ओल्ड एज होने की वजह से। ज़्यादातर ये जो हाइपरमेट्रोपिया की प्रॉब्लम है ये बुजुर्ग लोगों में देखने को मिलती है। तो यहाँ पे हाइपरमेट्रोपिया के केसेस में आपके एक पर्टिकुलर लेंस यूज़ होते हैं जिनको हम कॉन्वेक्स लेंस बोल देते हैं।
इन द सेम वे अगर मैं प्रेस बायोपिया के बारे में बात करूं तो जिस भी पर्सन को मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया दोनों की प्रॉब्लम होती है तो उनके अंदर बाईफोकल लेंस को यूज़ किया जाता है। तो बाईफोकल लेंस जो है उसके अंदर आपके कॉन्केव लेंस भी यूज़ होते हैं और कॉन्वेक्स लेंस भी यूज़ होते हैं। दैट मीन्स जो ऊपर वाले तीनों के तीनों विजन हैं इन सब के अंदर हमने लेंसेज को यूज़ किया है जो कि एक तरह से रिफ्रैक्टिव डिफेक्ट है विजन का। लेकिन अगर मैं कैटरैक्ट के बारे में बात करूं तो यहाँ पे एक आंखों की बेसिकली जो कॉर्निया होता है तो उसके ऊपर बेसिकली एक टिश्यू की डिपोजिशन हो जाती है जिसकी वजह से आईज में ब्लरनेस आ जाती है। तो ये जो पर्सन है वो देख नहीं पाता और अल्टीमेटली इसकी सर्जरी करवानी पड़ती है, वो जो टिश्यू है उसको रिमूव करवाना पड़ता है। यहाँ पर इतना ज़्यादा टिश्यू की डिपोजिशन भी हो जाती है कई बार कि ये जो पर्सन है वो ब्लाइंड हो जाता है। तो बेसिकली जो कैटरैक्ट का डिफेक्ट है ये रिफ्रैक्टिव डिफेक्ट के काउ-, अ, में काउंट नहीं होता है। तो इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं अगेन जो कि एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है HAS का। तो during the dispersion of white light by the glass prism which of the following light of the spectrum bends the most. तो सबसे पहले लाइट का एक और फिनोमिना के बारे में बात कर लेते हैं जिसको हम डिस्पर्जन के नाम से जानते हैं। तो डिस्पर्जन का सिंपल सा फिनोमिना ये होता है कि अगर हमने एक प्रिज्म रख दिया है, प्रिज्म एक थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर होता है ऑफ कोर्स, जिसके कि पर्टिकुलर जो है आपके रेक्टेंगुलर पोर्शन होते हैं और आपके, अ, कई जगहों पर जो है आपके ट्रायंगुलर पोर्शंस होते हैं। तो दैट मीन्स आपको वन, टू एंड जो थ्री सरफेसेस हैं वो आपको रेक्टेंगुलर देखने को मिलेंगे। बाकी जो आपका एक आगे वाला पोर्शन है इसका प्रिज्म का और एक जो पीछे वाला पोर्शन है ये ट्रायंगुलर होते हैं। तो अगर एक वाइट लाइट को एक प्रिज्म के ऊपर डाला जाए तो यहाँ पर क्योंकि इसका जो दूसरा जो पोर्शन है दैट मीन्स जो टू और थ्री है वो एक दूसरे के पैरेलल नहीं है, जैसे कि एक स्लैब में होता है, स्लैब के द्वारा जब लाइट पास करती है, क्योंकि ये पैरेलल नहीं है तो इस वजह से जो वाइट लाइट होती है वो सात कलरों में बट जाती है, जिसको हम विबग्योर के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से? विबग्योर के नाम से। अब यहाँ पे इस विबग्योर में जो आपका वायलेट कलर होता है वो सबसे ज़्यादा जो डिफ्लेक्शन है या फिर मैं बोलूँ कि डेविएशन है वो शो करता है, और जो रेड है वो कम डेविएशन शो करता है क्योंकि इसकी जो वेवलेंथ होती है वैसे भी ज़्यादा होती है। तो यहाँ पर अगर बात करी गई है कि इसमें से सबसे ज़्यादा जो लाइट बेंड करेगी तो वो है आपकी वायलेट लाइट। तो इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। कुछ और चीज़ें आपको पता होना चाहिए कि जैसे जो रेड लाइट है उसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है और जो वायलेट लाइट है उसकी सबसे ज़्यादा, सबसे कम वेवलेंथ होती है। इसके अलावा जो रेड लाइट है उसको हम ट्रैफिक लाइट्स में भी यूज़ करते हैं क्योंकि उसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है। इन द सेम वे जो वायलेट है क्योंकि उसकी वेवलेंथ कम होती है तो इस लाइट के, अ, स्कैटर होने के जो चांसेस हैं वो बहुत ज़्यादा रहते हैं। इस वजह से ही हमें जो स्काई है वो ब्लू दिखता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं जो कि अगेन आपका HAS का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। तो ये क्वेश्चन है आपका कि which of the following phenomena is responsible for twinkling of stars. तो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स के लिए आपको पता होना चाहिए कि रिफ्रैक्शन का फिनोमिना होता क्या है। तो रिफ्रैक्शन का सिंपल सा फिनोमिना ये है कि मान लो अगर कोई एक मीडियम है, जो कि मान लो ये एयर का मीडियम है और यहाँ पे एक ग्लास है, रिफ्रैक्टिव, अ, बेसिकली एक ग्लास को रख दिया गया है, तो जब भी जो लाइट है वो rarer medium to denser medium move करती है तो वो टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड करती है। और अगेन जब जो लाइट है वो denser medium to rarer medium move करती है तो वो अवे फ्रॉम नॉर्मल मूव करती है। तो यहाँ पर अगर आप बेसिकली अर्थ के आसपास जो एटमॉस्फेयर है, क्योंकि उसके अंदर अलग-अलग जो लेयर्स रहती हैं, और जब भी आप टुवर्ड्स अर्थ मूव करेंगे तो जो, अ, इन एटमॉस्फेयर की जो लेयर्स हैं वो basically rarer to denser medium जाती हैं। That means जो नीचे वाली हवा है वो ज़्यादा भारी होती है। तो जब भी जो एक स्टार से जो लाइट आ रही है वो रेयरर टू डेंसर मीडियम जाती है तो वो टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड करेगी। और अल्टीमेटली जब आप लाइन ऑफ साइट बनाकर देखेंगे तो आपको लगेगा कि कई बार लाइट जो है वो यहाँ से आ रही है, कई बार यहाँ से आ रही है, कई बार यहाँ से आ रही है। तो that means जो आपकी लाइन ऑफ साइट है वो हमेशा चेंज करती रहती है। वो इस वजह से क्योंकि आपके बीच में जो एटमॉस्फेयर आया है उसने लाइट को रिफ्रैक्ट कर दिया है, तो इस वजह से आपको लगता है कि जो स्टार्स हैं वो ट्विंकल कर रही हैं। इवन इसका एक और भी रीज़न होता है क्योंकि स्टार जो है वो बहुत दूर लोकेटेड होते हैं, तो बेसिकली हमें एक पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह दिखते हैं। इसके अलावा अगर मैं प्लैनेट्स के बारे में बात करूं तो क्योंकि प्लैनेट्स हमारी अर्थ के नज़दीक हैं तो इसीलिए वहाँ से जो लाइट आती है वो थोड़ी ज़्यादा अमाउंट में आती है, या फिर मैं बोलूँ कि वो पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह बिहेव नहीं करते हैं। तो इस वजह से हमें लगता है कि जो प्लैनेट्स हैं वो ट्विंकल नहीं कर रहे हैं, क्योंकि अगर इतना बड़ा ऑब्जेक्ट होएगा, चाहे लाइट यहाँ से आए, चाहे यहाँ से आए, चाहे यहाँ से आए, तो वो ऑब्जेक्ट हमें यहीं का यहीं दिखेगा, वो ट्विंकल होता नहीं दिखेगा। स्टार्स क्यों ट्विंकल हो रहे हैं? क्योंकि उसकी जो लोकेशन है वो बहुत दूर लोकेटेड है, ठीक है, पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह हमें दिखते हैं। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए बेसिकली जो ट्विंकलिंग ऑफ स्टार्स हैं that is just because of refraction of star light, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, again it is your HAS previous year question. तो image formed by convex mirror. तो सबसे पहले अगर मैं कॉन्वेक्स मिरर के बारे में बात करूं जो कि कुछ ऐसा दिखता है, इसका जो इनवर्ड पोर्शन होता है ये पॉलिश्ड होता है और इसका बेसिकली पेंट, पेंटेड पोर्शन होता है, और जो बाहर वाला पोर्शन होता है इसका, ये इसका रिफ्लेक्टिंग सरफेस होता है। क्योंकि जो आपका कॉन्वेक्स मिरर होता है उसका जो फोकस है और उसका जो सेंटर ऑफ कर्वेचर है वो राइट हैंड साइड लोकेटेड होता है, तो इस वजह से जो भी लाइट आती है यहाँ पर वो फोकस पे आके, अगर पैरेलल लाइट आएगी तो वो फोकस पे आकर कन्वर्ज करेगी। तो इन द सेम वे अगर किसी ऑब्जेक्ट को यहाँ पर रख दिया जाए तो यहाँ पर जो, अ, इमेज बनती है वो बेसिकली डिमिनिश्ड इमेज बनती है और इरेक्ट इमेज बनती है। अब डिमिनिश्ड और इरेक्ट इमेज का सिंपल सा मतलब ये है कि डिमिनिश्ड का मतलब है कि अगर जितना बड़ा ऑब्जेक्ट है तो उससे छोटे साइज की इमेज बनेगी।
दूसरी बात, अगर मैं इरेक्ट इमेज के बारे में बात करूं कि कोई भी जो ऑब्जेक्ट है वो जैसा दिख रहा है और जैसी उसने इमेज बनाई है वो सीधी इमेज बनाई है। इसके अलावा जो आपके कॉन्केव मिरर्स होते हैं उनके अंदर आपको इन्वर्टेड इमेज देखने को मिलती है जो कि अपसाइड डाउन होती है। दैट मीन्स अगर आपने कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे रखा तो इसकी जो इमेज है वो अपसाइड डाउन बनेगी, तो इसको हम इन्वर्टेड इमेज कह देते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली कॉन्वेक्स मिरर्स जो होते हैं उसके अंदर आपको इरेक्ट और डिमिनिश्ड इमेज देखने को मिलेगी। इसके अलावा आपकी वर्चुअल इमेज भी बनती है। वर्चुअल इमेज का सिंपल सा मतलब ये है कि जो भी आपकी इंसिडेंट रे आ रही है वो एक्चुअल में मीट नहीं करी है, एक्चुअल में तो वो रिफ्लेक्ट हो गई, लेकिन अगर मैं इसको एक्चुअल में मीट करवाऊं तो एक पर्टिकुलर फोकस पर आकर मीट करती है। तो ऐसी इमेजेस को ही हम क्या कह देते हैं, वर्चुअल इमेज के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पे जो कॉन्वेक्स मिरर होते हैं उनके अंदर वर्चुअल, इरेक्ट और डिमिनिश्ड इमेजेस बनती हैं। इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। अगेन आपका HAS का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। यहाँ से पूछा है कि which of the following are the primary colours. तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे इवन आपके रेटिना के अंदर जो कोन सेल्स होती हैं वो भी तीन कलर्स को एक तरह से प्राइमरी कलर कंसीडर करती हैं। इसके अलावा इन तीनों कलर्स के अलावा अगर आपको जो भी कलर्स दिखते हैं वो उन तीनों कलर्स की कॉम्बिनेशन की वजह से दिखते हैं। जैसे कि कौन-कौन से हैं ये आपके तीन कलर्स। अगर मैं विबग्योर के बारे में बात करूं तो इसमें एक तो हो गया आपका रेड और दूसरा है आपका ब्लू और तीसरा है आपका ग्रीन। ब्लू के साथ जो कॉम्बिनेशन कलर्स बनते हैं that is indigo and violet. In the same way red के जो कॉम्बिनेशन कलर बनते हैं वो आपका ऑरेंज और येलो होता है। दैट मीन्स जो आपके प्राइमरी कलर्स हैं that is red, green and blue. Next question के बारे में बात करते हैं। अगेन आपका HAS का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो मैंने आपको बता ही दिया है कि लाइट चैप्टर में से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस यहाँ पर बनते हैं। तो यहाँ पे सिंपल सा रिफ्रैक्शन के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछा गया है कि जब भी लाइट जो है वो एयर टू ग्लास मूव करेगी तो उस लाइट का पाथ को क्या होगा। तो यहाँ पे अभी मैंने आपको बताया कि एक रिफ्रैक्टिव ग्लास मैंने यहाँ पर ले लिया, इसके अलावा एक एयर मीडियम है। जब भी आप लाइट को एयर से ग्लास में मूव करवाएंगे तो उस टाइम वो जो लाइट है टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड कर जाएगी। नॉर्मल क्या है आपका, किसी भी पॉइंट के ऊपर जो 90 डिग्री पे एक प्लेन को अगर मैं ड्रॉ कर दूं तो उसको हम नॉर्मल के नाम से जानते हैं। तो यहाँ पर जो लाइट है वो टुवर्ड्स नॉर्मल बेंड कर जाती है। इन द सेम वे अगर वो डेंसर मीडियम से रेयरर मीडियम में जाएगी तो वो away from the normal bend कर जाएगी। तो इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए, एयर टू ग्लास मूव करेगी तो it bends towards the normal line. Next question के बारे में बात करते हैं। अगेन आपका HAS का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। Which one of the following is used in rear view mirror of the vehicles. तो जो आपके व्हीकल्स में एक ऐसे मिरर्स वगैरह लगे रहते हैं जो कि पीछे की जो बेसिकली ट्रैफिक है उसको देखने के लिए काम आते हैं, जिनको हम रियर व्यू मिरर्स भी कह देते हैं।
तो यहाँ पे वहाँ पर जो है कॉन्वेक्स मिरर्स लगे रहते हैं। कॉन्वेक्स मिरर का सिंपल सा क्राइटेरिया ये है कि जितने भी बड़े आपने ऑब्जेक्ट देखे हैं उनकी डिमिनिश्ड इमेजेस बनाने के लिए जो आपका एरिया है वो थोड़ा वाइड बन जाता है। That means आप ज़्यादा ट्रैफिक को एक छोटे से मिरर के अंदर देख सकते हैं, क्योंकि ये जो मिरर है उन सारे ट्रैफिक ऑब्जेक्ट्स की डिमिनिश्ड इमेजेस बना रहा है। तो that means आपका इसका जो आंसर रहेगा that is the convex mirror. Next question के बारे में बात करते हैं। अगेन आपका HAS का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, the short sightedness myopia defect in human eye can be corrected by using. Myopia के बारे में मैंने आपको बता ही दिया है कि इस, इस डिफेक्ट के अंदर जो पर्सन है वो दूर की चीज़ें नहीं देख पाता है, क्योंकि उसके जो आई लेंस के अंदर कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, जो कि हम नेक्स्ट क्वेश्चन के अंदर पढ़ने वाले हैं बेसिकली। तो यहाँ पे दूर की चीज़ें वो नहीं देख सकता, that means नज़दीक वाली चीज़ें देख सकता है, तो इसीलिए हम इसको शॉर्ट साइटेडनेस के नाम से जान लेते हैं। तो अभी मैंने आपको बताया अगर किसी को दूर की चीज़ें नहीं दिख रही हैं तो उसको देखने के लिए जो लेंस यूज़ होते हैं वो आपके कॉन्वे कॉन्केव लेंसेज होते हैं। बेसिकली कॉन्केव लेंसेज में होता क्या है कि जब भी लाइट आती है तो वो उस लाइट को डाइवर्ज कर देते हैं, और जो आपका आई लेंस होता है, जो कि आपका नेचुरल जो आई लेंस होता है वो एक कॉन्वेक्स लेंस होता है, और यहाँ पे जो आई लेंस है उसको डाइवर्जेड रेज जो है वो मिल जाती है और अल्टीमेटली ये जो फोकस है अपने रेटिना के ऊपर बना सकता है। तो इसीलिए जो आपका शॉर्ट साइटेडनेस है that is myopia है, उसके अंदर आप कॉन्केव लेंसेज को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं। तो ये जो क्वेश्चन है आपके डिफेक्ट से ही रिलेटेड है, स्टेटमेंट वाइज क्वेश्चन आपको दिए गए हैं। A person is not able to see distant object clearly. तो अभी मैंने आपको बताया डिस्टेंट ऑब्जेक्ट अगर नहीं देख पा रहा है तो इसका मतलब उसको मायोपिया है। तो आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट है कि the person is suffering from hypermetropia, तो दिस स्टेटमेंट इज इनकरेक्ट क्योंकि इस पर्सन को मायोपिया है, दैट मीन्स शॉर्ट साइटेडनेस है, नज़दीक की चीज़ें देख सकता है, दूर की चीज़ें नहीं देख सकता। दूसरी तरफ अगर मैं हाइपरमेट्रोपिया के बारे में बात करूं तो हाइपरमेट्रोपिया के अंदर मैंने आपको बता ही दिया है कि ये जो पर्सन है वो नज़दीक की चीज़ें नहीं देख सकता, दूर की चीज़ें देख सकता है। इसको हम फार साइटेडनेस के नाम से भी जानते हैं। नेक्स्ट स्टेटमेंट के बारे में अगर मैं बात करूं, the defect may have been caused due to excessive curvature of the eye lens और elongation of the eye ball. तो अगर मैं इस स्टेटमेंट के बारे में बात करूं तो यहाँ पे जो आपकी आई बॉल होती है जिसके अंदर की एक कॉन्वेक्स लेंस होता है, तो मायोपिक पर्सन के अंदर जो इमेज बनती है वो रेटिना से पहले ही बन जाती है। That means उसका जो फोकस है वो पहले ही कन्वर्ज हो गया है। तो यहाँ पर वो इसीलिए होता है क्योंकि आपकी जो आई बॉल है उसका जो कर्वेचर है वो इंक्रीज हो गया, that means उसका जो रेटिना है वो पीछे मूव कर गया है। तो इस वजह से जो फोकस है मायोपिक आई के अंदर वो रेटिना से पहले ही बनने लग जाता है, तो इस वजह से ये जो डिफेक्ट है वो होता है। तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है कि एक्सेसिव कर्वेचर हो गया या तो आई लेंस का या फिर इलोंगेशन हो गई है आपकी आई बॉल की, ठीक है। एक्सेसिव कर्वेचर, कर्वेचर कैसे होएगा आपकी आई लेंस का, तो यहाँ पे जो आई लेंस है अगर मैं इसके फोकस के बारे में बात करूं तो जितना ज़्यादा इलोंगेटेड आपका आई लेंस होगा तो that means उसका जो फोकस है उतना ज़्यादा दूर होगा।
इन द सेम वे अगर मैं इस आई लेंस को कर्व कर दूं तो दैट मीन्स इसका जो फोकस है वो नज़दीक बनेगा। तो क्योंकि आई लेंस का कर्वेचर इंक्रीज हो गया है, इस वजह से फोकस नज़दीक आ गया और इस पर्सन को मायोपिक डिफेक्ट हो गया है। तो इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए सेकंड स्टेटमेंट के बारे में। थर्ड स्टेटमेंट के बारे में बात करते हैं, the defect can be corrected using a concave lens. ये अभी मैंने आपको बताया कॉन्केव लेंस के द्वारा हम मायोपिया को करेक्ट कर सकते हैं, कॉन्वेक्स लेंस यूज नहीं करते हैं। हाइपरमेट्रोपिया के लिए हम कॉन्वेक्स लेंस को यूज करते हैं। तो आपकी फोर्थ स्टेटमेंट गलत हो जाएगी। तो यहाँ पे जो आपका आंसर है that is two and three. Next question के बारे में बात करते हैं जो कि आपका अगेन HAS का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। यहाँ पे सिंपल सा पूछा गया है कि which of the following medical procedure uses principle of total internal reflection. तो सबसे पहली बात तो आपको टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में पता होना चाहिए कि ये होता क्या है। तो जब भी जो लाइट है वो denser medium to rarer medium move करती है तो उसके लिए कुछ पर्टिकुलर कंडीशंस रहती हैं टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन होने के लिए। तो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के लिए जो पहली कंडीशन है दैट इज जो लाइट है वो denser to rarer medium move करनी चाहिए। और दूसरी कंडीशन ये है कि जो आपका इंसिडेंट एंगल है दैट मीन्स ये आपका नॉर्मल से जो इंसिडेंट रे का जो एंगल होता है वो हमेशा क्रिटिकल एंगल से बड़ा होना चाहिए। तो तभी आपकी जो लाइट है वो टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट कर जाती है उस पर्टिकुलर मीडियम के अंदर। तो आई होप आपको यहाँ तक टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन के बारे में समझ में आया होगा। तो इन द सेम वे हम देख लेते हैं कि कौन-कौन से डिवाइसेस के अंदर कौन-कौन सा लाइट का फिनोमिना जो है वो यूज़ होता है। तो बेसिकली एक्सरे के अंदर जो एक्सरेज हैं उसको यूज़ किया जाता है, जो कि टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन का फिनोमिना नहीं है। ये बेसिकली आपका डिपेंड करता है कि अगर कोई बीच में ओपेक ऑब्जेक्ट आए तो उसके एजेस से जो रेज हैं आपकी मूव कर जाती हैं। तो अगर मैं सीटी स्कैन के बारे में बात करूं तो यहाँ पर भी एक्सरेज को यूज़ किया जाता है। तो अगेन अगर मैं एंडोस्कोपी के बारे में बात करूं तो एंडोस्कोपी के अंदर किसी भी बॉडी की जो ओपनिंग है जैसे माउथ या फिर एनस, उसके द्वारा एक एंडोस्कोप को अंदर डाला जाता है। एक ऐसी लंबी सी ट्यूब होती है उसको अंदर डाला जाता है। तो उस लंबी सी ट्यूब के अंदर एक लाइट सोर्स होता है जो कि इस लाइट को टोटली इंटरनली रिफ्लेक्ट कर देता है और अल्टीमेटली इंटरनल ऑर्गन्स को इस एंडोस्कोप के द्वारा देखा जा सकता है। तो डॉक्टर्स इस एंडोस्कोपी को यूज़ करते हैं। तो बेसिकली टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन जो है एंडोस्कोपी के अंदर यूज़ होता है, तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं जो कि आपका ट्रांसफर ऑफ हीट से है। तो यहाँ पे सिंपल सा रेडिएशन, कन्वेक्शन और कंडक्शन के बारे में पूछा गया है, आपने इसकी डेफिनेशंस को मैच करना है। तो सबसे पहले अगर मैं कंडक्शन के बारे में बात करूं तो जब भी जो मॉलिक्यूल्स हैं एक दूसरे के कॉन्टैक्ट में आके हीट को ट्रांसफ़र करते हैं तो इस फिनोमिना को हम कंडक्शन के नाम से जानते हैं। जैसे कि जो आपकी फर्स्ट डेफिनेशन है, heat transfer occurs between objects by direct contact. जैसे कि अगर आपने कोई गैस स्टोव के ऊपर किसी पैन को रखा है तो उस वो जो पैन है धीरे धीरे वो पूरा का पूरा गर्म हो जाता है, उसका हैंडल भी धीरे धीरे गर्म होने लग जाता है। दैट मीन्स यहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स हैं एक दूसरे के डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में हैं और इस वजह से ही हीट जो है वो ट्रांसफ़र कर पा रही हैं। तो ये आपको सॉलिड्स में देखने को मिलती है।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कि heat transfer takes within fluids, तो फ्लूइड्स जैसे कि आपका लिक्विड्स के अंदर भी, इवन आपके गैसेस के अंदर भी जो मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक दूसरे को हीट ट्रांसफ़र करते हैं, लेकिन यहाँ पर जो मॉलिक्यूल्स हैं वो एक दूसरे से दूर लोकेटेड होते हैं। जैसे कि अगर मैं पानी को गर्म करने की बात करूँ तो लिक्विड के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं थोड़े थोड़े दूर लोकेटेड होंगे, तो यहाँ पे जो मॉलिक्यूल्स हैं उनके अंदर काइनेटिक एनर्जी आ जाती है हीट आने की वजह से, तो ये मूव करना शुरू कर देते हैं और अल्टीमेटली जब ये दूसरे मॉलिक्यूल के साथ आते हैं तो हीट को ट्रांसफ़र कर देते हैं। तो ऐसी प्रोसेस को ही हम कन्वेक्शन के नाम से जानते हैं। अगर मैं थर्ड बात करूं यहाँ पर, तो बेसिकली जो आपका रेडिएशन का फिनोमिना है उसके अंदर किसी भी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। मीडियम की रिक्वायरमेंट का मतलब क्या है यहाँ पर कि यहाँ पर अगर कोई मॉलिक्यूल्स हों या फिर ना भी हों तो यहाँ पर रेडिएशन होने के लिए किसी भी मॉलिक्यूल्स की रिक्वायरमेंट नहीं है। रेडिएशन आपका वैक्यूम के अंदर भी हो सकता है। रेडिएशन का सिंपल सा मतलब ये होता है कि अगर आपने ए ऑब्जेक्ट से बी ऑब्जेक्ट तक हीट ट्रांसफर करनी है तो डायरेक्टली आप रेज जो हैं उसको फेंक रहे हैं या फिर फोटोन्स वगैरह को फेंक रहे हैं। तो क्योंकि लाइट को ट्रांसफ़र होने के लिए किसी भी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती, तो जो सन से आपकी जितनी भी रेज वगैरह आ रही हैं वो बेसिकली रेडिएशंस ही हैं। तो इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं जो कि आपका एडहेशन एंड कोहेशन से रिलेटेड है। तो यहाँ पे अगर मैं सेम मॉलिक्यूल्स के बारे में बात करूँ, जैसे वाटर के मॉलिक्यूल्स हैं, अगर इस वाटर के मॉलिक्यूल्स ने दूसरे वाटर के मॉलिक्यूल के साथ कोई अट्रैक्शन फोर्स दिखानी है तो उस अट्रैक्शन को हम कोहेजन के नाम से जानते हैं। तो that means आपकी attraction of molecules for other molecules of same kind, तो ये वाली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही हो जाएगी। दूसरी तरफ अगर मैं एडहेशन के बारे में बात करूं, जैसे कि मान लो एक पानी को किसी कंटेनर में डाला गया है और उस पानी का जो मॉलिक्यूल है वो उस कंटेनर के मॉलिक्यूल के साथ इंटरैक्ट कर रहा है, अट्रैक्ट कर रहा है, तो ऐसी फोर्स को हम एडहेशन के नाम से जानते हैं। तो that means जो एडहेशन है वो अट्रैक्शन है टू डिसिमिलर मॉलिक्यूल्स का। तो that means आपकी जो फर्स्ट स्टेटमेंट है वो इनकरेक्ट हो जाएगी। तो करेक्ट स्टेटमेंट कौन सी है यहाँ पे आपकी, तो टू ओनली। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं that is related to capillarity. तो capillary action occurs when adhesion to the walls is stronger than cohesion forces between the liquid molecules. तो यहाँ पे आपको कुछ स्टेटमेंट्स प्रोवाइड करी गई हैं, आपने इसमें से करेक्ट स्टेटमेंट को आइडेंटिफाई करना है। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि कैपिलैरिटी होता क्या है। देखो कैपिलैरिटी का सिंपल सा मतलब ये है कि मान लो कोई एक लिक्विड है, वो लिक्विड ऑयल भी हो सकता है, वाटर भी हो सकता है या फिर कोई भी लिक्विड हो सकता है। उस लिक्विड के जो सेम मॉलिक्यूल्स होंगे उन मॉलिक्यूल्स के अंदर तो कोहेजन फोर्स होगी, ठीक है। अगर मैं उस लिक्विड की फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की बात करूं किसी वॉल के सरफेस के साथ, जैसे कि एक प्लांट के अंदर जो जाइलम होता है उस जाइलम की वॉल के साथ अगर मैं बात करूं तो पानी के जो मॉलिक्यूल्स हैं जाइलम की वॉल्स के साथ एक पर्टिकुलर फोर्स को शो करते हैं जिसको हम एडहेशन के नाम से जानते हैं। That means जो डिसिमिलर मॉलिक्यूल्स हैं एक दूसरे के साथ अट्रैक्ट कर रहे हैं।
इन द सेम वे जब एक कोई नैरो ट्यूब होगी तो यहाँ पे जो वाटर मॉलिक्यूल्स हैं वो इस वॉल के साथ एडेशन शो करेंगे और एक दूसरे के साथ कोहेजन शो करेंगे, तो इस तरीके से जो पानी है वो अगेंस्ट ग्रेविटी जो है वो मूव कर जाता है। तो ऐसी चीज़ को ही हम क्या कह देते हैं, कैपिलरी एक्शन के नाम से जानते हैं। और कैपिलरी एक्शन होने के लिए बेसिकली जो आपकी एडहेशन फोर्सेज हैं, जो कि वॉल्स के साथ फोर्सेज हैं, वो ज़्यादा होनी चाहिए as compare to cohesion forces, तभी आपकी कैपिलरिटी जो है वो हो सकती है। इसके एग्जाम्पल हम अलग-अलग जगहों पर देख सकते हैं, जैसे कि जो पानी है वो, अ, प्लांट्स के अंदर जो पानी है वो मूव करता है जाइलम में, that is also, uh, just because of capillarity, तो कैपिलरिटी भी एक रीज़न है। इन द सेम वे अगर मैं एक ऑयल विक के बारे में बात करूं तो जो आप जो भी दिया के अंदर जो बाती जलाते हैं उस बाती की जो विक होती है बेसिकली उसके अंदर जो ऑयल है वो एडहेशन एंड कोहेजन फोर्सेस की वजह से मूव करता है। अब क्योंकि एडहेशन फोर्सेस को ज़्यादा होना पड़ेगा तभी वो जो ऑयल के मॉलिक्यूल्स हैं वो ऊपर ऊपर मूव कर जाते हैं। तो यहाँ पे आपकी जो तीनों स्टेटमेंट्स हैं वो करेक्ट रहेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में यहाँ पर बात करते हैं कि आपको यहाँ पर दो स्टेटमेंट्स दी गई हैं, आपने इसमें से आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा फिनोमिना जो है वो शो हो रहा है। तो it is the reason for water striders to move on the water. तो यहाँ पर क्योंकि पानी के ऊपर के जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उन मॉलिक्यूल्स में जो सरफेस टेंशन है वो बहुत ज़्यादा होती है, इस वजह से ये एक दूसरे से वाटर मॉलिक्यूल्स जो हैं वो कोहेजन फोर्स शो करते हैं, एक दूसरे की तरफ अट्रैक्टेड रहते हैं और इस वजह से वो एक पर्टिकुलर लेयर की तरह बिहेव करते हैं। तो जब भी जो इंसेक्ट है वो इस वाटर सरफेस के ऊपर मूव करता है तो ये सारे के सारे मॉलिक्यूल्स एक दूसरे के साथ अट्रैक्शन में आने की वजह से एक पर्टिकुलर लेयर की तरह बिहेव करते हैं। तो इसी फिनोमिना को हम सरफेस टेंशन के नाम से जान लेते हैं। तो जो इंसेक्ट्स हैं वाटर सरफेस पे इसलिए मूव कर पाते हैं क्योंकि उनका एक रीज़न सरफेस टेंशन भी है। दूसरी तरफ अगर मैं बात करूं कि जो वाटर मॉलिक्यूल्स होते हैं या फिर जो रेन के ड्रॉपलेट्स होते हैं वो स्फेरिकल इन नेचर होते हैं। अगेन इसका भी जो रीज़न है that is due to surface tension, क्योंकि सरफेस टेंशन के अंदर बेसिकली क्या है, ये जो आपका सरफेस है वाटर मॉलिक्यूल का, इसके अंदर जो वाटर मॉलिक्यूल्स प्रेजेंट है ये एक दूसरे के साथ अट्रैक्शन फोर्सेज में है और ये कम से कम सरफेस एरिया को ऑक्यूपाई करने की कोशिश करेंगे। तो इस चीज़ के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं लॉ ऑफ फ्लोटेशन के बारे में। तो सिंपल सा आपको पूछा गया है कि जो लॉ ऑफ फ्लोटेशन है वो यहाँ पर किसने दिया था, तो आर्किमिडीज प्रिंसिपल जो है वो लॉ ऑफ फ्लोटेशन से रिलेटेड है। अगर मैं लॉ ऑफ फ्लोटेशन के बारे में बात करूं तो अगर आपने कोई लिक्विड लिया है और उस लिक्विड के अंदर किसी ऑब्जेक्ट को आपने इमर्स करना है तो ऑफकोर्स क्योंकि उसको इमर्स किया तो यहाँ पर कुछ ना कुछ जो लिक्विड है वो भी डिस्प्लेस होगा। तो लॉ ऑफ फ्लोटेशन ये कहता है कि जितनी अपथ्रस्ट फोर्स लगेगी उतना ही जो लिक्विड है वो यहाँ पर डिस्प्लेस करेगा। तो लॉ ऑफ फ्लोटेशन के बारे में आपको पता होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं कि लाइट के अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक फीचर के बारे में आपसे पूछा गया है कि जो लाइट है वो बेसिकली एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है। ये मैंने आपको साउंड चैप्टर के अंदर भी थोड़ा सा हिंट दे दिया था कि जो लाइट वेव होती है आपकी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होती है, उसको ट्रैवल करने के लिए किसी भी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती। दैट मीन्स जो लाइट है वो वैक्यूम के द्वारा भी ट्रैवल कर सकती है।
दूसरी अगर मैं बात करूँ स्टेटमेंट की, it can also travel through vacuum, तो ये वाली स्टेटमेंट भी बिल्कुल आपकी सही है। इसके अलावा जो लाइट वेव होती है, लाइट होती है बेसिकली आपकी वो ट्रांसवर्स वेव होती है। ट्रांसवर्स वेव का सिंपल सा मतलब ये होता है कि जिस डायरेक्शन में लाइट की मूवमेंट है उसके जो पार्टिकल्स हैं उसके परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वाइब्रेट करते हैं। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए और इसी की वजह से जो क्रेस्ट और ट्रफ्स हैं वो देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे दोनों स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट हैं और आपसे पूछा गया है इनकरेक्ट स्टेटमेंट के बारे में, तो नन ऑफ द अबव हो जाएगा आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं, which of the following statement is incorrect पूछा गया है। यहाँ पे आपको चार स्टेटमेंट्स दी गई हैं। जैसे कि अगर मैं व्हाइट सर्फेसेस के बारे में बात करूँ, जो व्हाइट सर्फेसेस होते हैं तो उनके अंदर टेंडेंसी होती है कि वो सारी की सारी लाइट को रिफ्लेक्ट बैक कर देते हैं। इन द सेम वे अगर मैं ब्लैक ऑब्जेक्ट के बारे में बात करूं तो वो बेसिकली सारी की सारी लाइट को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इसीलिए आपको बोला जाता है कि गर्मियों के अंदर काले कपड़े जो पहनना है उसको अवॉइड करते हैं, तक क्योंकि वो सारी की सारी जो लाइट है उसको एब्जॉर्ब कर लेते हैं और उसकी वजह से ज़्यादा हीट प्रोड्यूस होती है। तो बेसिकली जो आपकी सेकेंड स्टेटमेंट है कि black body reflects all the light, तो इट इज़ इनकरेक्ट क्योंकि वो सारी लाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है। थर्ड अगर स्टेटमेंट के बारे में बात करूं मैं, तो जो ट्रांसपेरेंट ऑब्जेक्ट होते हैं वो ट्रांसपेरेंट इसीलिए दिखते हैं क्योंकि वो अपने थ्रू लाइट को पास होने देते हैं, जैसे कि मैंने आपको रिफ्रैक्टिव ग्लास के बारे में भी बताया था। नेक्स्ट अगर मैं बात करूं कि जो शेडो है वो क्यों बनती है, शेडो इसलिए बनती है क्योंकि जो भी लाइट सोर्स होता है उसे जो भी लाइट आ रही है वो इस ओपेक ऑब्जेक्ट को तो क्रॉस नहीं कर सकती, इस ओपेक ऑब्जेक्ट के अंदर से तो पास नहीं कर सकती, तो वो बेसिकली उसके एजेस से रिफ्लेक्ट होती है और क्योंकि वो एजेस से रिफ्लेक्ट होती है तो इस वजह से आपको शेडो देखने को मिलती है। तो जो शेडो का फिनोमिना है वो इसलिए होता है क्योंकि ओपेक ऑब्जेक्ट के द्वारा लाइट जो है वो पास नहीं करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में बात कर लेते हैं कि which part of electromagnetic spectrum is absorbed by ozone. तो आपके एटमॉस्फेयर के अंदर एक ओजोन लेयर होती है जिसको हम ओजोनोस्फेयर के नाम से भी जानते हैं, जो कि आपके लोअर स्ट्रेटोस्फेयर के अंदर लोकेटेड होती है। तो यहाँ पर जो सन से जितनी भी रेज आ रही हैं उसमें से जो यूवी रेज है वो आपकी ओजोनोस्फेयर जो है उसको एब्जॉर्ब कर लेती है। बेसिकली आपकी जो यूवी रेज होती हैं थोड़ी सी कार्सिनो थोड़ी सी क्या कार्सिनोजेनिक इन नेचर होती है, आपकी डीएनए के अंदर म्यूटेशन कर सकती है। तो जो ओजोन लेयर है वो यूवी रेज को एब्जॉर्ब कर लेती है, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। लास्ट क्वेश्चन के बारे में यहाँ पे बात करते हैं कि which ray of electromagnetic spectrum has highest frequency, energy and shortest wavelength. तो यहाँ पे जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है उसके अंदर आपको अलग अलग रेज और अलग अलग वेव्स देखने को मिलेगी। आपने इस पूरे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को याद कर लेना है और इसके अंदर अगर मैं मूव करूं, फॉर एग्जांपल जो गामा रेज हैं उनकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सबसे ज़्यादा हाईएस्ट होती है। फ्रीक्वेंसी का मैंने आपको पहले भी समझाया था कि एक सेकंड के अंदर कितनी वाइब्रेशंस हो रही हैं। अगर एक सेकंड के अंदर ज़्यादा नंबर ऑफ वाइब्रेशन हो रही है दैट मीन्स उसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो ज़्यादा है एज कंपेयर टू जिसकी वाइब्रेशंस कम है।
इन द सेम वे अगर मैं वेवलेंथ के बारे में बात करूं तो क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा नंबर ऑफ वाइब्रेशंस है तो उसकी वेवलेंथ कम हो जाती है और एज कंपेयर टू जिसकी कम वाइब्रेशंस है उसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है। दैट मीन्स आपकी जो गामा रेज है उसकी वेवलेंथ कम होती है, फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है और जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है उतनी ज़्यादा उस रेज के अंदर एनर्जी होती है। तो इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। आई होप आपको यहाँ तक हर एक जो क्वेश्चन है उसके बारे में समझ में आया होगा। तो यहाँ पे हमारे सारे के सारे जो सब्जेक्ट्स हैं बायोलॉजी, केमिस्ट्री एंड फिजिक्स के हर एक टॉपिक के रिगार्डिंग मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस को इंक्लूड करने की कोशिश करी है। अगर आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आती है या फिर आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हैं। Thank you so much and good luck for your exam.